Very good morning dear students. Students class twelfth में आज हम स्टडी करेंगे पीयूष ग्रंथि एवं हाइपोथैलेमस के बारे में। इससे पहले की क्लास में हमने विभिन्न प्रकार की ग्रंथियां जो कि मनुष्य में किस भाग में उपस्थित होती हैं उसके बारे में पढ़ा था, उसकी उत्पत्ति किस प्रकार से उस बारे में पढ़ा था, और इसके बाद में हमने देखा था कि विभिन्न ग्रंथियों के द्वारा स्रावित हार्मोन है वह हार्मोन किस प्रकार से व्युत्पन्न होते हैं उस बारे में हमने डिटेल से अध्ययन किया था। आज हम देखेंगे सबसे पहले हायपोथेलेमस के बारे में। <clears throat> सबसे पहले हमें ध्यान रखना है किसके बारे में, हायपोथेलेमस के बारे में। हायपोथेलेमस किसे कहेंगे, हायपोथेलेमस कहाँ पर उपस्थित होता है, किसका भाग होता है, उस बारे में हमें ध्यान रखना है। तो हायपोथेलेमस है ये तंत्रिका तंत्र का भाग होता है। हायपोथेलेमस होगा, यह हायपोथेलेमस तंत्रिका तंत्र का भाग होता है। ध्यान दीजिए, हायपोथेलेमस, हायपोथेलेमस तंत्रिका तंत्र का भाग होता है, यानी हमारे तंत्रिका तंत्र का भाग होता है वह कौन होता है, हायपोथेलेमस होता है। तंत्रिका तंत्र में आप ध्यान देंगे तो आपको क्या ध्यान रखना है, जो अग्र मस्तिष्क होता है, मस्तिष्क के हमने भाग पढ़े थे, तीन भाग होते हैं। अग्र मस्तिष्क होता है, उस अग्र मस्तिष्क का ही भाग होता है। अग्र मस्तिष्क में हमने तीन भाग पढ़े थे। सबसे पहले हमने देखा था प्रमस्तिष्क के बारे में। प्रमस्तिष्क होता है अग्र मस्तिष्क का पहला भाग जिसको हम देखा था। फिर हम देखा था घ्राण पिंड या ऑल्फैक्टरी लोब के बारे में, और थर्ड हमने देखा था वह हमें क्या ध्यान रखना है, तो थर्ड आप इसमें दे-, देखेंगे कि वो भाग होता है अग्र मस्तिष्क पक्ष या डायनसेफेलॉन। अग्र मस्तिष्क पक्ष, अग्र मस्तिष्क पक्ष या जिसे हम क्या कहेंगे, तो आपको ध्यान रखना है डायनसेफेलॉन कहा जाता है, डाइएनसेफेलॉन कहा जाता है। डाइएनसेफेलॉन या अग्र मस्तिष्क पक्ष होता है। इस डाइएनसेफेलॉन जिसे हम तृतीयक निलय भी कहते हैं, तृतीय निलय होता है, उस तृतीय निलय की छत का निर्माण करता है, तृतीय निलय की छत का निर्माण करता है। और तृतीय निलय हो गया थर्ड वेंट्रिकल्स होता है, उस थर्ड वेंट्रिकल में उपस्थित डाइएनसेफेलॉन जो भाग होता है उस डाइएनसेफेलॉन की एक गुहा होती है जिसे हम डायोसिल गुहा कहते हैं। क्या कहेंगे, डायोसिल गुहा। ये सारी चीज़ें मैं डिटेल से पढ़ा चुका हूँ। ये डायोसिल गुहा है, इस डायोसिल गुहा के अंदर हायपोथेलेमस उपस्थित होता है। तो ध्यान दीजिए हायपोथेलेमस कहाँ पर उपस्थित होता है, किस प्रकार का भाग होता है। तो हायपोथेलेमस तंत्रिका तंत्र का भाग होता है जो कि अग्र मस्तिष्क के डाइएनसेफेलॉन नामक भाग जो कि तृतीय निलय में उपस्थित होता है उसकी डायोसिल गुहा में उपस्थित होता है। तो ये हायपोथेलेमस की उपस्थिति हमें ध्यान रखनी है, कहाँ पर उपस्थित होता है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, यह अग्र मस्तिष्क में उपस्थित होता है।
अब ध्यान दीजिए, हायपोथेलेमस है, यह हायपोथेलेमस तंत्रिका स्रावी कोशिकाओं से निर्मित होता है। किससे निर्मित होता है? तो आपको ध्यान रखना है, हायपोथेलेमस होगा वो तंत्रिका स्रावी कोशिकाओं से निर्मित होता है, तंत्रिका स्रावी कोशिकाओं से निर्मित होता है। तो यह हमें ध्यान रखना है, तंत्रिका स्रावी कोशिकाओं से निर्मित होता है। तो यह किससे निर्मित होता है? तंत्रिका स्रावी कोशिकाओं से। ये तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं होती हैं, इन तंत्रिका स्रावी कोशिकाओं को हम न्यूक्ली कहा जाता है। तंत्रिका स्रावी कोशिकाओं से निर्मित होता है, जिन्हें हम किस नाम से जानते हैं? न्यूक्ली के नाम से जानते हैं। इन तंत्रिका कोशिकाओं से निर्मित होता है। हायपोथेलेमस होगा, उसके द्वारा दो प्रकार के हार्मोन स्रावित करेंगे, जो कि पीयूष ग्रंथि के द्वारा संश्लेषित होने वाले हार्मोन एवं उनके स्रावण को नियंत्रित करता है। तो यह पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित द्वारा स्रावित हार्मोनों के संश्लेषण एवं स्रावण को द्वारा स्रावित हार्मोनों के संश्लेषण एवं स्रावण को संश्लेषण एवं स्रावण को क्या करता है? तो आपको ध्यान रखना है, स्रावण को नियंत्रित करता है। ध्यान दीजिए, यह आपको ध्यान रखना है, जो पीयूष ग्रंथि होती है उसके द्वारा जितने भी हार्मोन स्रावित होते हैं उन हार्मोनों के संश्लेषण स्रावण को नियंत्रित करता है, नियंत्रित करता है। और दो प्रकार के ये हार्मोन स्रावित करेगा। एक आपको ध्यान रखना है, मोचक या रिलीजिंग हार्मोन स्रावित करेगा, मोचक या रिलीजिंग हार्मोन स्रावित करेगा। और दूसरा आपको कौन सा ध्यान रखना है, तो सेकंड आप ध्यान देंगे मोचक या रिलीजिंग के बाद में वह हमें ध्यान रखना है निरोधी हार्मोन। तो इस प्रकार से मोचक हार्मोन और दूसरे कौन से, निरोधी हार्मोन, दो प्रकार के हार्मोनों का यह स्रावण करेगा। मोचक हार्मोन होंगे वह हार्मोनों के संश्लेषण एवं स्रावण को प्रेरित करते हैं, जबकि निरोधी हार्मोन या इनहिबिटरी हार्मोन्स होते हैं वे स्रावण को कम करने का कार्य करते हैं। तो इस प्रकार से यह जो पीयूष ग्रंथि के हार्मोनों के संश्लेषण एवं स्रावण को प्रेरित करता है या उसको नियंत्रित करता है, इस प्रकार से इसे हम अंतःस्रावी तंत्र का सर्वोच्च कमांडर कहा जाता है। अंतःस्रावी तंत्र का हम इसे क्या कहते हैं, सर्वोच्च कमांडर कहा जाता है। तो इस प्रकार से अंतःस्रावी तंत्र का सर्वोच्च कमांडर किसे कहा जाता है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, हायपोथेलेमस को कहा जाता है। हायपोथेलेमस को अंतःस्रावी तंत्र का सर्वोच्च कमांडर कहा जाता है, क्योंकि यह पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोनों के संश्लेषण एवं उनके स्रावण को नियंत्रित करता है। तो यह हमें ध्यान रखना है। इनके द्वारा 10 प्रकार के हार्मोनों का स्रावण होता है, यानी इनके द्वारा निम्न 10 प्रकार के हार्मोनों का स्रावण किया जाता है, जो कि पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित हार्मोनों पर नियंत्रण करता है। कौन कौन से हार्मोन स्रावित किए जाते हैं, तो आप ध्यान दीजिए, इनके द्वारा स्रावित हार्मोनों में सबसे पहले आपको ध्यान रखना है वृद्धि हार्मोन, मोचक हार्मोन, वृद्धि हार्मोन, मोचक हार्मोन इनके द्वारा स्रावित किया जाता है। वृद्धि हार्मोन, मोचक हार्मोन इनके द्वारा स्रावित किया जाता है। तो पहला हार्मोन आपको ध्यान रखना है, वो ध्यान रखना है ग्रोथ हार्मोन, रिलीजिंग हार्मोन इनके द्वारा स्रावित किया जाता है। दूसरा हार्मोन हमें ध्यान रखना है वृद्धि हार्मोन, निरोधी हार्मोन, वृद्धि हार्मोन, निरोधी हार्मोन इनके द्वारा स्रावित किया जाता है। यह आपको ध्यान रखना है दोनों हार्मोन होंगे। यह पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित वृद्धि हार्मोन या ग्रोथ हार्मोन जिसे सोमेटोस्टेटिन, सोमेटोट्रोपिन हार्मोन कहा जाता है, उस सोमेटोट्रोपिन हार्मोन के स्रावण को नियंत्रित करते हैं। तो ग्रोथ हार्मोन, रिलीजिंग हार्मोन और ग्रोथ हार्मोन इनहिबिटरी हार्मोन्स दोनों प्रकार के हार्मोन्स होते हैं जो कि वृद्धि हार्मोन के स्रावण को नियंत्रित करते हैं। तो ये इसके द्वारा स्रावित किए जाते हैं। दूसरा आपको ध्यान रखना है थायरोट्रोपिन मोचक हार्मोन, थायरोट्रोपिन मोचक हार्मोन। तो इस प्रकार से थायरोट्रोपिन मोचक हार्मोन यह भी इसके द्वारा स्रावित किया जाता है। थायरोट्रोपिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन या मोचक हार्मोन होगा तो थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन होता है, यह इसके द्वारा स्रावित होता है, या थायरोट्रोपिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है वो इसके द्वारा स्रावित होता है। तो यह हमें ध्यान रखना है। थायरोट्रोपिन उद्दीपक हार्मोन या मोचक हार्मोन किसके द्वारा स्रावित होता है? हाइपोथैलेमस द्वारा स्रावित होता है। फिर उसके बाद में आप ध्यान देंगे तो इनके द्वारा स्रावित होता है प्रोलैक्टिन हार्मोन, मोचक हार्मोन, प्रोलैक्टिन हार्मोन, मोचक हार्मोन, यानी प्रोलैक्टिन रिलीजिंग हार्मोन या प्रोलैक्टिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होता है। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना है प्रोलैक्टिन मोचक निरोधी हार्मोन, प्रोलैक्टिन मोचक निरोधी हार्मोन। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है प्रोलैक्टिन मोचक निरोधी हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होता है। तो यह हमें ध्यान रखना है प्रोलैक्टिन रिलीजिंग और आपको ध्यान रखना है इनहिबिटरी हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होता है। तो ये इस प्रकार से फिफ्थ प्रकार का हार्मोन हमें ध्यान रखना है। प्रोलैक्टिन मोचक निरोधी हार्मोन भी इनके द्वारा स्रावित होता है। तो ये हमें ध्यान रखना है किसके बारे में, इस हार्मोन के बारे में। अब उसके बाद में ध्यान दीजिए तो आपको ध्यान रखना मेलानोसाइट, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग hormone, melanocyte stimulating hormone, प्रेरक हार्मोन या जिसे हम मोचक हार्मोन कहते हैं, यह स्रावित होता है। तो यह भी इस भाग के द्वारा स्रावित होता है और इसका शॉर्टकट नाम लिखेंगे melanocyte stimulating hormone, releasing hormone, यह हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होता है। और आप ध्यान देंगे तो आपको ध्यान रखना है मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग मुलेटिंग हार्मोन, निरोधी हार्मोन, तो ये भी इसके द्वारा स्रावित होता है। तो निरोधी हार्मोन होगा यह हार्मोन, यानी एम एच एस आर एस, और ये आपको ध्यान रखना है इनहिबिटरी हार्मोन आई है। तो इस प्रकार से ये हमें ध्यान रखना है। इसके अतिरिक्त आप ध्यान देंगे कॉर्टिकोट्रोपिक मोचक हार्मोन भी इसके द्वारा स्रावित होता है। कॉर्टिकोट्रोपिक मोचक हार्मोन, कॉर्टिकोट्रोपिक मोचक हार्मोन होगा वह इसके द्वारा स्रावित होता है। तो कॉर्टिकोट्रोपिक मोचक हार्मोन होगा वह इसके द्वारा स्रावित होता है। कॉर्टिकोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होता है। फिर उसके बाद में नाइन्थ प्रकार का आपको ध्यान रखना है वह इनके द्वारा स्रावित होता है, वह F S S releasing hormone यानी पुटिकीय प्रेरक या मोचक हार्मोन कह सकते हैं, उद्दीपक हार्मोन कह सकते हैं। पुटिकीय उद्दीपक हार्मोन, उद्दीपक हार्मोन, रिलीजिंग हार्मोन, मोचक हार्मोन, ये भी इनके द्वारा स्रावित होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, जिसे हम क्या follicle stimulating hormone, releasing hormone इनके द्वारा स्रावित होता है। और टेंथ प्रकार का आपको हार्मोन ध्यान रखना है, वह आप ध्यान देंगे तो कौन सा हार्मोन स्रावित होता है, luteinizing hormone, luteinizing hormone, luteinizing hormone जिस मोचक हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, मोचक हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होता है, यानी एल एस रिलीजिंग हार्मोन। तो इस प्रकार से ये हमें ध्यान रखना है। टेंथ प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं जो कि पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोनों की क्रियाविधि पर नियंत्रित करते हैं। वृद्धि हार्मोन मोचक हार्मोन, दूसरा वृद्धि हार्मोन निरोधी हार्मोन, ये दोनों हार्मोन होंगे। इसमें यह वृद्धि हार्मोन यानी जो सोमेटोट्रोपिन हार्मोन होता है उसके स्रावण को प्रेरित करता है, यह पीयूष ग्रंथि के अग्रपाली से जो सोमेटोट्रोपिन हार्मोन होता है उसको नियंत्रित करता है। तो ये हमें ध्यान रखना है। इसी प्रकार से थायरोट्रोपिन मोचक हार्मोन थायरोक्सिन हार्मोन के स्रावण को प्रेरित करता है या रोकता है। प्रोलैक्टिन ये हार्मोन भी पीयूष ग्रंथि के अग्रपाली से स्रावित होने वाले प्रोलैक्टिन हार्मोन के स्रावण को नियंत्रित करता है। तो ये सारे इस प्रकार से हार्मोन स्रावित होते हैं जो कि आपको ध्यान रखना है, या तो मोचक होंगे या निरोधी हार्मोन होंगे, या तो रिलीजिंग या स्टिमुलेटिंग हार्मोन होंगे, यहाँ आपको ध्यान रखना है इनहिबिटरी हार्मोन्स होंगे। अगर इनहिबिट करना है तो इनहिबिटरी हार्मोन होगा और आपको ध्यान रखना है स्रावण को बढ़ाना है तो इस प्रकार से मोचक हार्मोन स्रावित होते हैं। इन हार्मोनों की क्रियाविधि के माध्यम से मनुष्य के अंदर जो तंत्रिका तंत्र होता है वह तंत्रिका तंत्र एवं आपको ध्यान रखना अंतःस्रावी तंत्र आपस में जुड़े हुए भी रहते हैं। तो इस प्रकार से ये हमें ध्यान रखना है किसके बारे में, हायपोथेलेमस के बारे में, कि हायपोथेलेमस किस प्रकार से उपस्थित होता है, इनके द्वारा कौन-कौन से हार्मोन स्रावित होते हैं, उनकी क्रियाविधि क्या है। नेक्स्ट अगला हम सेकंड देखते हैं पीयूष ग्रंथि के बारे में। तो ध्यान दीजिए सेकंड पीयूष ग्रंथि, यहाँ तक आपका कंप्लीट है। यह हायपोथेलेमस के बारे में इतना आपको ध्यान रखना है। अब हम सेकंड ग्रंथि देखते हैं और सेकंड ग्रंथि कौन सी हमें ध्यान रखनी है, तो आप ध्यान देंगे। वैसे देखा जाए तो अंतःस्रावी ग्रंथि फर्स्ट ही है ये, वैसे वो तंत्रिका तंत्र का भाग था। अब हम देखिए पीयूष ग्रंथि के बारे में पढ़ते हैं। कौन सी ग्रंथि? पीयूष ग्रंथि, या जिसे हम इंग्लिश में क्या कहेंगे, पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड। तो इस प्रकार से पिट्यूटरी ग्लैंड्स या पिट्यूटरी ग्लैंड्स होती है, वह कहाँ पर उपस्थित होती है, सबसे पहले ये ध्यान रखना है। यह ग्रंथि होती है वह आपको ध्यान रखना है मस्तिष्क में उपस्थित जो स्फेनॉइड अस्थि होती है उस स्फेनॉइड अस्थि के सेला टर्सिका नामक गुहा में उपस्थित होती हैं। तो उपस्थिति क्या ध्यान रखनी है, यह ग्रंथि, यह ग्रंथि मस्तिष्क में, ध्यान दीजिए मस्तिष्क में जो प्रमस्तिष्क भाग होता है उसमें उपस्थित होते हैं। तो मस्तिष्क में स्फेनॉइड अस्थि, स्फेनॉइड अस्थि से निर्मित, से निर्मित स्फेनॉइड अस्थि से निर्मित सेला टर्सिका नामक गुहा में स्थित होती हैं। कौन सी गुहा में स्थित होती है, ध्यान दीजिए, सेला टर्सिका गुहा में स्थित होती हैं। तो सेला टर्सिका गुहा में स्थित होती हैं। तो ये ग्रंथि कहाँ पर उपस्थित होती है, तो आप देखेंगे कि सेला टर्सिका नामक गुहा होती है उसमें उपस्थित होती है। तो ये हमें ध्यान रखना है इसकी उपस्थिति के बारे में। तथा यह, यह मटर के दाने के आकार, आकार कैसा होता है? मटर के दाने के आकार की गुलाबी रंग की ग्रंथि है। आकार की गुलाबी रंग की ग्रंथि है। मटर के दाने के आकार की गुलाबी रंग की ग्रंथि है। तो यह हमें ध्यान रखना है, मटर के दाने के आकार की गुलाबी रंग की ग्रंथि है। तो यह हमें ध्यान रखना है, मटर के दाने के आकार की गुलाबी रंग की ग्रंथि है। जो ये हमें ध्यान रखना है। इनकी जो लंबाई होती है वो लगभग 1.3 सेंटीमीटर होती है। यह इस प्रकार की ग्रंथि होगी, उस ग्रंथि को हम क्या कहेंगे? पीयूष ग्रंथि कहा जाता है। तो यह मस्तिष्क में स्पिनॉइड अस्थि से निर्मित सेला टर्सिका नामक गुहा में स्थित होती हैं तथा ये मटर के दाने के आकार की होती हैं। अब ध्यान दीजिए पीयूष ग्रंथि की संरचना कैसे होती है, किस प्रकार से उपस्थित होती हैं। तो देखिए पीयूष ग्रंथि होती है वह इस प्रकार से, इस प्रकार की संरचना होती है। ये मटर के दाने के समान संरचना युक्त होती हैं। इस प्रकार की ग्रंथि होगी, उस ग्रंथि को हम क्या कहेंगे? पीयूष ग्रंथि कहा जाता है। और पीयूष ग्रंथि होती है उसकी दो पालियां होती हैं, दो पालियां विभक्त होती हैं। तो ये पीयूष ग्रंथि होगी वो कितनी पालियों से निर्मित होती है? दो पालियों से। पीयूष ग्रंथि होगी उसके जस्ट ऊपर की ओर यहाँ पर उपस्थित होता है हायपोथेलेमस। ये हायपोथेलेमस होता है वो ऊपर की ओर उपस्थित होता है। और यह हायपोथेलेमस होता है उस हायपोथेलेमस से जुड़ी हुई रहती है। और जुड़ी हुई रहती है वो कौन सी संरचना के माध्यम से जुड़ी हुई रहती है? तो आपको ध्यान रखना है पीयूष वृंत या अनफिंडिबुलम के माध्यम से जुड़ी हुई रहती है। तो इनफंडिबुलम के सहायता से यह जुड़ी हुई रहती हैं। तो इनफंडिबुलम या जिसे हम पीयूष वृंत कहते हैं, उस पीयूष वृंत के द्वारा यह हायपोथेलेमस से जुड़ी हुई रहती है। तो ये पीयूष वृंत के द्वारा हायपोथेलेमस से जुड़ी हुई रहती है। और उसमें आप ध्यान देंगे ऊपर की ओर फूली हुई भाग होता है, उसे हम क्या कहते हैं? ऑप्टिक काइज्मा कहा जाता है। तो इस प्रकार से ऑप्टिक काइज्मा के नाम से जाना जाता है। पीयूष ग्रंथि होती है, उस पीयूष ग्रंथि के आप ध्यान देंगे तो आपको ध्यान रखना है दो भाग होते हैं, एक अग्रपाली होती है, एक पश्चपाली उपस्थित होती है। इसमें से आप ध्यान देंगे अग्रपाली होती है, उसमें जो भाग होगा उसमें आपको ध्यान रखना है जो इसकी बड़ा भाग होता है, सबसे विकसित भाग होता है और सबसे अधिक हार्मोनों का स्रावण होता है इसमें, उस भाग को हम क्या कहते हैं? तो आपको ध्यान रखना है पार्स डिस्टेलिस कहा जाता है। तो पार्स डिस्टेलिस हो गया जो कि किसका भाग है? तो आप ध्यान देंगे यह एडिनो हाइपोफाइसिस या अग्रपाली का भाग होता है।
दूसरा अग्रपाली का भाग होता है वह इस प्रकार से बीच का जो दोनों पालियां होती हैं उनके बीच का ये भाग होता है, और उस बीच के भाग को हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना पार्स इंटरमीडिया कहा जाता है, पार्स इंटरमीडिया कहा जाता है। तो पार्स इंटरमीडिया के नाम से इसे जाना जाता है। तो पार्स इंटरमीडिया हो गया। थर्ड आपको ध्यान रखना है जो भाग उपस्थित होता है, जो इसके कॉलर के ऊपर दोनों ओर उपस्थित होता है, ये कॉलर के ऊपर दोनों ओर का भाग होता है, वह भाग होगा, उसे हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना है पार्स ट्यूबलरिस कहा जाता है। तो इस प्रकार से ट्यूबलरिस के नाम से जाना जाता है। तो पार्स ट्यूबलरिस, ये तीनों भाग मिलकर के और एक भाग का निर्माण करेंगे जिसे हम अग्रपाली के नाम से जाना जाता है। अग्रपाली या जिसे हम क्या कहेंगे, तो आपको ध्यान रखना है एडिनोहाइपोफाइसिस कहा जाता है, एडिनोहाइपोफाइसिस कहा जाता है। तो अग्रपाली या जिसे हम क्या कहेंगे, एडिनोहाइपोफाइसिस के नाम से जाना जाता है, एडिनोहाइपोफाइसिस कहा जाता है, हाइपोफाइसिस कहा जाता है। तो ये अग्रपाली एडिनोहाइपोफाइसिस होगा, वह भाग होता है वह अग्रपाली के रूप में उपस्थित होता है। दूसरा भाग होता है वह पश्चपाली उपस्थित होता है, जिसमें आप ध्यान देंगे तो नीचे थैलीनुमा संरचना होती है जहां पर न्यूरोहाइपोफाइसिस के हार्मोन संग्रहित होते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना है पार्स नर्वोसा कहा जाता है। इस भाग को हम क्या कहेंगे, पार्स नर्वोसा कहा जाता है। उसके बाद ऊपर का भाग होता है जो कि हाइपोथैलेमस से जुड़ा हुआ भाग होता है, उसे इन्फंडिबुलम कहते हैं। और उसके बाद में ये ऊपर का भाग होता है, उस भाग को हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना है मध्य एमिनेंस के नाम से जाना जाता है। तो मध्य एमिनेंस जो कि हाइपोथैलेमस के नीचे का छत, नीचे के तल भाग में उपस्थित होता है, उसे हम मध्य एमिनेंस कहते हैं। तो ये तीनों भाग मिलकर के और निर्माण करते हैं, वह पश्च पाली का निर्माण करते हैं। तो पीयूष ग्रंथि होती है वो दो पालियों से मिलकर के बनी होती है, अग्रपाली एवं पश्च पाली। और पश्च पाली को हम कहते हैं न्यूरोहाइपोफाइसिस। क्या कहेंगे, न्यूरोहाइपोफाइसिस कहा जाता है। अग्रपाली को हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना एडिनोहाइपोफाइसिस। पश्च पाली को हम क्या कहते हैं, न्यूरोहाइपोफाइसिस कहा जाता है। यह पीयूष ग्रंथि के कुछ कुल भाग का पिचहत्तर प्रतिशत भाग का निर्माण करता है। कुल भाग का कितने प्रतिशत निर्माण करता है, पिचहत्तर प्रतिशत भाग का निर्माण करता है। इस भाग का निर्माण होता है वह ग्रसनीय क्षेत्रीय कोशिकाओं से होता है। ग्रसनीय क्षेत्र की उप जो कोशिकाएं होती हैं उन कोशिकाओं के ग्रसनीय क्षेत्र की कोशिकाओं की अतिवृद्धि के रूप में इनका निर्माण होता है, उत्पत्ति होती है कि अतिवृद्धि के रूप में, आउटग्रोथ के रूप में इनकी निर्माण होता है। अतिवृद्धि यानी इनकी उत्पत्ति कैसे होती है, निर्माण कैसे होता है, तो भ्रूणीय अवस्था में जो ग्रसनी क्षेत्र होता है उस ग्रसनी क्षेत्र की उपकला कोशिकाएं होती है, उन कोशिकाओं से एक अतिवृद्धि का निर्माण होता है, आउटग्रोथ का निर्माण होता है। और ये आउटग्रोथ बनेगा, उस आउटग्रोथ से किसका निर्माण होगा, पीयूष ग्रंथि का, जो अग्रपाली होती है उसका निर्माण होता है। और इस जो आउट ग्रोथ होती है, अतिवृद्धि होती है, उसे हम राहत के कोष्ठ कहते हैं, रात के कोष्ठ कहा जाता है। और इस प्रकार से रात के कोष्ठ का निर्माण होगा और उस रात के कोष्ठ का निर्माण होने के पश्चात उस रात के कोष्ठ से किसका निर्माण हो जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है पीयूष ग्रंथि के अग्रपाली का निर्माण होता है। और पीयूष ग्रंथि की जो अग्रपाली होती है उस अग्रपाली पहले तो क्या होती है, मुख गुहा से जुड़ी हुई रहती है, ग्रसनी क्षेत्र मुख गुहा का भाग हो गया और मुख गुहा से जुड़ी होती है, फिर बाद में धीरे धीरे पृथक हो जाती है, बाद में ये जुड़ी हुई नहीं रहती है, केवल हाइपोथैलेमस से जुड़ी हुई रहती है, इस ग्रसनी क्षेत्र से या मुख गुहा के क्षेत्र से ये जुड़ी हुई नहीं रहती है। पर जो उभार बनता है, जो अतिवृद्धि बनती है, उसे हम क्या कहते हैं, रात के कोष्ठ कहते हैं। और उस रात के कोष्ठ से अतिवृद्धि बनने के पश्चात में जो ग्रंथि का भाग विकसित होता है उसे हम एडिनो हाइपोफाइसिस कहा जाता है। एडिनो हाइपोफाइसिस होता है या अग्रपाली होती है, उसके तीन भाग होते हैं। सबसे पहला भाग आपको ध्यान रखना है पार्स ट्यूबुलरिस, यह भाग होगा, यह पीयूष ग्रंथि के जो कॉलर भाग होता है, ये भाग है, कॉलर भाग है, और उस कॉलर भाग होगा, उस कॉलर भाग के पार्श्व में घेरे हुए रहता है। तो पीयूष ग्रंथि के कॉलर को घेरे हुए रहता है भाग, उसे ट्यूबुलरिस कहा जाता है। इसके द्वारा कोई भी हार्मोन स्रावित नहीं होता है। तो पार्स ट्यूबुलरिस होगा, इसके द्वारा किसी भी प्रकार के हार्मोन का स्रावण नहीं होता है, यह घिरे हुए रहता है कॉलर भाग को, उसे हम पार्स ट्यूबुलरिस कहते हैं। दूसरा भाग आपको ध्यान रखना है पार्स इंटरमीडिया, यह भाग होता है, यह आपको ध्यान रखना है, दोनों पालियां पश्च पाली और अग्र पाली होती है, उसके मध्य का भाग होता है, उसे हम क्या कहते हैं, पार्स इंटरमीडिया कहा जाता है। और पार्स इंटरमीडिया होता है, उसके द्वारा एक हार्मोन का स्रावण होता है, जिसे इंटरमीडियन हार्मोन भी कहते हैं। आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा melanocyte stimulating hormone, melanocyte stimulating hormone होता है, यह हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होता है। और मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन होगा, यह हार्मोन पार्स इंटरमीडिया के द्वारा स्रावित होता है, इस कारण से इसे इंटरमीडिएट हार्मोन भी कहते हैं। तो केवल एक हार्मोन का स्रावण होगा, जिसे हम क्या कहते हैं, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहा जाता है। तो इसके द्वारा मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन का स्रावण होता है, इस भाग को हम पार्स इंटरमीडिया कहते हैं। तीसरा भाग, पहला हो गया, दूसरा हो गया, अब तीसरा भाग ध्यान दीजिए, पार्स डिस्टलिस। यह भाग होता है, यह भाग आपको ध्यान रखना है कि जो सबसे विकसित भाग होता है थैलेमा भाग होता है, जिसमें आपको ध्यान रखना है जो एडिनो हाइपोफाइसिस होते हैं उनके हार्मोनों का संग्रह होता है, निर्माण होता है, उसे हम पार्स डिस्टलिस के नाम से जानते हैं। पार्स डिस्टलिस होगा, इसके द्वारा छह प्रकार के हार्मोनों का स्त्रवण होता है। कितने प्रकार के हार्मोनों का स्त्रवण होता है? <clears throat> सिक्स प्रकार के हार्मोन होंगे वो स्रावित इनके द्वारा होते हैं। उसमें आप ध्यान देंगे तो आपको ध्यान रखना एक हार्मोन होता है F S S hormone, follicle stimulating hormone, दूसरा आपको ध्यान रखना L H hormone, luteinizing hormone, तीसरा आप ध्यान देंगे तो इनके द्वारा स्रावित होता है, उसमें आप देखेंगे प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है, प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है। तो इस प्रकार से प्रोलैक्टिन हार्मोन होगा, वह इसके द्वारा स्रावित होता है। प्रोलैक्टिन हार्मोन होगा वह इस भाग के द्वारा स्रावित, लैक्टोजेनिक हार्मोन इसके द्वारा स्रावित होता है। फोर्थ प्रकार का आप ध्यान देंगे तो आपको ध्यान ए सी टी एस हार्मोन होगा वो भी इनके द्वारा स्रावित होगा। और फिफ्थ प्रकार का आप हार्मोन ध्यान देंगे तो आपको ध्यान रखना है इनके द्वारा स्रावित होता है, उसमें आपको ध्यान रखना है थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन होता है वो इनके द्वारा स्रावित होता है। तो एफ एस एस हो गया, एल एस हो गया और प्रोलैक्टिन हार्मोन हो गया या एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन हो गया, और आपको ध्यान रखना है थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन हो गया, और आपको छठा प्रकार का ध्यान रखना है ग्रोथ हार्मोन। यह छह प्रकार के हार्मोन होते हैं वह इनके द्वारा स्रावित होते हैं। वृद्धि hormone, thyrotropin releasing hormone, adrenocorticotropic hormone, prolactin hormone और एलएस और एफएसएस, ये दोनों हार्मोन होते हैं, इसे हमें गोनेडोट्रोपिन हार्मोन भी कहते हैं। तो इस प्रकार से गोनेडोट्रोपिन हार्मोन भी इसे कहा जाता है। यह छह प्रकार के हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होते हैं। इसको मैं डिटेल से समझाऊंगा, इसलिए आपको थोड़ा सा बेसिक यहाँ ध्यान रखना है किसके बारे में कि पार्स डिस्टलिस से कौन से छह हार्मोन स्रावित होते हैं। F S S hormone, L H hormone और प्रोलैक्टिन हार्मोन, एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन और थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन और ग्रोथ हार्मोन इनके द्वारा स्रावित होते हैं। ये तो हो गई किसकी बात, अग्रपाली की। अब बात करते हैं पश्चपाली की। पश्चपाली होती है यह एक बड़ा चार भाग का निर्माण करती है। पीयूष ग्रंथि के एक बड़ा चार भाग का निर्माण किसके द्वारा होता है, पश्चपाली के द्वारा होता है। पश्चपाली आप ध्यान देंगे उत्पत्ति होती है, इसका उद्भव होता है वह हाइपोथैलेमस के इनफंडिबुलम से होता है। इसका उत्पत्ति हाइपोथैलेमस के इनफंडिबुलम से होती है, हाइपोथैलेमस के इनफंडिबुलम से होती है। वैसे देखा जाए तो आपको ध्यान रखना यह अंतःस्रावी भाग नहीं होता है, इसके द्वारा हार्मोनों का स्रावण किया जाता है परंतु इनके द्वारा संश्लेषण नहीं किया जाता है। यह हाइपोथैलेमस के हार्मोन होंगे उन उन्हीं का क्या करता है, संग्रह करता है, तो इसलिए ये आपको ध्यान का एक प्रकार का क्या है, संग्रह करने का कार्य करता है। हाइपोथैलेमस के द्वारा स्रावित दो हार्मोन होते हैं, वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन हार्मोन, उनका संग्रह होता है वह इसके द्वारा होता है। अब ध्यान दीजिए इसके भी कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं जो हम देख चुके हैं, एक दो और तीन भाग कौन कौन से होते हैं। पहला आपको ध्यान रखना है पार्स नर्वोसा, दूसरा आपको ध्यान इन्फंडिबुलम या पीयूष वृंत, और तीसरा मध्य एमिनेंस। ये तीन भाग इसके होते हैं। पहला भाग आप ध्यान दीजिए पार्स नर्वोसा, यह भाग होता है ये थैलेनुमा संरचना के रूप में उपस्थित होता है, और पार्स नर्वोसा होता है उसमें न्यूरोहाइपोफाइसिस के हार्मोनों का, न्यूरोहाइपोफाइसिस के हार्मोनों का हार्मोनों का संग्रह होता है। इस भाग में न्यूरोहाइपोफाइसिस हार्मोनों का क्या होता है, संग्रह होता है, यानी हाइपोफाइसिस के द्वारा स्रावित हार्मोन होंगे उनका संग्रह होता है। दो प्रकार के हार्मोन संग्रह होते हैं इसमें, एक तो आपको ध्यान रखना है वैसोप्रेसिन और दूसरा आपको ध्यान रखना है ऑक्सीटोसिन। वैसोप्रेसिन एवं ऑक्सीटोसिन। वैसोप्रेसिन को हम एडीएस हार्मोन भी कहते हैं। तो इस प्रकार से एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो हम पहले पढ़ चुके थे, पीसीटी और जो यानी दूरस्थ कुंडित नलिका एवं संग्रह नलिका उसे जल का अवशोषण करने का कार्य करता है। तो ये वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन हार्मोन होंगे, ये इनके द्वारा स्रावित होते हैं। ये हमें ध्यान रखना। संश्लेषित होते हैं हाइपोथैलेमस में होते हैं, स्रावित किसके द्वारा होते हैं? पीयूष ग्रंथि के पश्च पाली से स्रावित होते हैं। दूसरा इन्फंडिबुलम, यह आपको ध्यान रखना है ऊपर का भाग होता है जिसके सहायता से हाइपोथैलेमस से यह जुड़ा हुआ रहता है, पीयूष वृंत या हाइपो इन्फंडिबुलम। मध्य एमिनेंस, यह आपको ध्यान रखना हाइपोथैलेमस के नीचे के छत भाग का निर्माण करता है, नीचे के तल भाग का निर्माण करता है। हाइपोथैलेमस के तल में उपस्थित भाग होगा उसे हम मध्य एमिनेंस कहते हैं। तो ये इस प्रकार से पीयूष ग्रंथि होती है, उसकी संरचना किस प्रकार की होती है वह हमें ध्यान रखना है। तो पीयूष ग्रंथि की संरचना होगी, उसमें कौन कौन से भाग होते हैं, उनके द्वारा कौन कौन से हार्मोन स्रावित किए जाते हैं, उस बारे में हमने अभी देखा है। अब हम देखते हैं कि पीयूष ग्रंथि के बाद में इस पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित हार्मोन होंगे, उनका कार्य क्या होता है। पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोन एवं उनके कार्यों के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट अगली क्लास में। स्टूडेंट्स, एक आपके लिए सूचना है कि आज की इस क्लास के बाद में अगली नेक्स्ट क्लास होगी, वह आपकी शायद मैं ऐसी आशा करता हूँ कि आपके क्लासरूम में ही क्लास होगी। अभी तक का जो हमने ऑनलाइन पढ़ा है, कोशिश की है, वह सारी आपको याद करने हैं और वो सभी याद करने के साथ साथ उसको आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन भी करना है तथा आपको जो पढ़ा गया है उस पढ़े गए टॉपिक को वापस रिवाइज करना है और रिवाइज करने के बाद में उसमें से आपकी क्या कमियां रह गई उसको ढूंढना है। साथ में उनसे संबंधित जो भी प्रॉब्लम्स होगी वह प्रॉब्लम्स आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन करनी है, जिससे कि जब भी आपको 21 तारीख से स्कूल से बुलाया जाएगा और उसमें आप अपनी प्रॉब्लम्स को पूछ सकते हैं और उस प्रॉब्लम के बारे में टीचर से डिस्कशन कर सकते हैं। तो इसलिए आपको जो 10 पार्ट पढ़ाए गए हैं वो सभी आपको अच्छे से याद करने तथा उससे संबंधित जो भी प्रॉब्लम्स है वो प्रॉब्लम्स आपको नोट डाउन करनी है और स्कूल में आकर के और 21 से आपको स्कूल में पूछ लेना है। तो तब तक के लिए धन्यवाद।